Hi everyone, welcome to Navneet IAS Academy. So हम यहाँ पे क्लास सिक्स की जो NCERT है history की उसे कवर कर रहे हैं, जो कि एक comprehensive कोर्स है। एंड इसमें हम जो है ईच एंड एवरी डिटेल इस बुक की जो है वो कवर कर रहे हैं। एंड इस बुक का नेम है आवर पास्ट पार्ट वन। तो हम जो है हमारे पास्ट के बारे में पढ़ रहे थे, तो पास्ट में हम जो है एंशिएंट पास्ट के बारे में जो है हम पढ़ रहे हैं। ओके, तो कुछ सोर्सेज के बारे में हम देख रहे हैं कि जो सोर्सेज हैं वो हमें जो है हमारे पास्ट के बारे में किस तरह से बताते हैं। सो ऑलरेडी हम जो है टेन चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। सो टेन चैप्टर जो कि जिसमें हमने बात की थी अबाउट दी ट्रेडर्स, राइट, जो कुछ ट्रेडर्स जो हैं वो हमारे भारत में आते हैं अलग अलग कंट्रीज से, राइट। देन सिल्क राउट के बारे में भी हमने यहाँ पे बात की थी। And after that we had discuss about the new kings यहाँ पे जो आते हैं, राइट। मौर्यन एम्पायर के डिक्लाइन के बाद में नई किंगडम्स आती हैं। साउथ इंडिया में चोलास, चेरास एंड पांड्यास की बात की थी एंड कुशानास की बात की थी हमने, राइट। एंड उनके बारे में हमें जो है कौन से सोर्सेज से पता चलता है उसके बारे में बात की थी। एंड कुछ पिलग्रिम्स भी जो है, चाइनीज पिलग्रिम्स जो हैं जो हमारे भारत में आते हैं उनके बारे में भी हमने यहाँ पे बात की थी। एंड वो जो है कई सारे अकाउंट्स, राइट, कई सारे जो है अकाउंट्स वो हमारे पास जो है छोड़ गए हैं। उन अकाउंट्स को जो है हम एज ए सोर्स यूज़ करते हैं हमारे पास्ट के बारे में जानने के लिए, राइट। तो ये चीज़ें हमने यहाँ पे देखी थी। So today we are going to start the chapter number 11, जिसमें हम जो है कुछ और किंगडम्स के बारे में बात करेंगे एंड प्रशस्ति जो कि most important type of inscription होती है उसके बारे में भी बात करेंगे एंड वो हमें जो है क्या बताती हैं एंड uh, कौन से किंग uh, के समय में यहाँ पे जो प्रशस्ति थी वो बननी स्टार्ट हुई थी। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम जो है कवर करेंगे। Okay, so this is the Telegram channel link, आप जो है इसे फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो है डेली लेक्चर्स की जो pdf है वो मिलेगी एंड उसके बाद में the Hindu and Indian Express के डेली आर्टिकल्स टू रीड जो है उसकी इंफॉर्मेशन भी जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी एंड कुछ भी अपडेशन जो है यहाँ पे जो किसी भी कोर्स के रिगार्डिंग वो आपको यहाँ पे मिलती रहेगी, राइट। तो इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके आप जो है इसे फॉलो कर सकते हो। So this is about me, as you already know about me. So directly start the chapter number 11, that is the new empires and the kingdoms. Okay, so firstly let's see about the prashastis and what they tell us. जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि इन एम्पायर्स एंड इन किंगडम्स के बारे में हमें जो है कहाँ से पता चलता है। हमें जो है कई सारे सोर्सेस मिले हैं जो हमें जो है इन रूलर्स के बारे में बताते हैं, राइट, इन किंगडम्स के बारे में बताते हैं। जैसे इंस्क्रिप्शंस हो गए, कॉइन्स हो गए, इनके द्वारा यूज़ की हुई पोट्रीज हो गई, तो वो हमें जो है इनके बारे में बताते हैं। वहाँ की सोसाइटी किस तरह की थी, बरियल्स मिले हैं।
तो कुछ और भी सोर्सेज यहाँ पे मिले हैं, उनमें से एक सोर्स है प्रशस्तिस, राइट। प्रशस्तिस जो होती हैं, एक्चुअल मैं आपको एक छोटे वर्ड्स में जो है आपको बता देती हूँ कि प्रशस्तिस जो होती हैं these are also the type of inscriptions, right. ये जो है इंस्क्रिप्शंस ही होती हैं, बट ये जो है लॉन्ग इंस्क्रिप्शंस होती हैं, काफ़ी लंबी लंबी होती हैं। एंड प्रशस्ति, राइट, इसके वर्ड से ही आपको पता यहाँ पे चल रहा है कि प्रशस्ति का मतलब हो गया प्रशंसा करना। तो जो राजा थे, राइट, उनकी प्रशंसा में जो है यहाँ पे काफ़ी लंबी लंबी जो प्रशस्तिज होती है, जो इंस्क्रिप्शन जो होती है वो यहाँ पे लिखी होती हैं, तो उनको जो है हम यहाँ पे प्रशस्तिज बोलते हैं। तो हमें कई सारी प्रशस्तिज मिली हैं, तो इन प्रशस्तिज को पढ़ के हमें जो है गुप्ता एम्पायर के बारे में पता चलता है, राइट। Gupta Rulers जो कि एक काफ़ी फेमस रूलर थे, एंड जैसे कि हमने बात की थी मौर्यन एम्पायर के बारे, बारे में, मौर्यन किंगडम के बारे में बात की थी, जिनका रूल जो है ऑल ओवर दी इंडिया जो है इनका यहाँ पे रूल हुआ करता था। बट उसके बाद में अगर इतने बड़े लेवल की कोई किंगडम यहाँ पे आती है तो वो थी यहाँ पे गुप्तास की। ओके, गुप्तास की किंगडम थी यहाँ पे, तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले जो समुद्रगुप्त हैं, he was a famous ruler of the dynasty which is known as the Guptas, and we know about the Samudragupta from the long inscription. तो उनके बारे में हमें कहाँ से मिला है? एक लंबी इंस्क्रिप्शन है जो कि इलाहाबाद में अशोकन पिलर है, उसके ऊपर उसे जो है इंस्क्राइब किया हुआ है। तो ये जो इंस्क्रिप्शन है इसे किसने कंपोज किया था? कवि थे हरिसेना, राइट, एज ए काव्य, एक कविता के तौर पे जो है इस इंस्क्रिप्शन को लिखा गया है। तो एक पोएट थे, एक कवि थे Harisena, who was the poet and minister at the court of Samudragupta. तो ये भी चीज़ आपको माइंड में रखनी है, this is the most important from the exam perspective कि जो है हरिसेना वो किसके कोर्ट में हुआ करते थे? वो समुद्रगुप्त के कोर्ट में हुआ करते थे, जो कि गुप्ता डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। तो उन्होंने जो है इसे लिखा है इस प्रशस्ति को। तो इंस्क्रिप्शन जो है ये स्पेशल काइंड की है, नोन एज ए प्रशस्ति, जैसे कि आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये एक संस्कृत वर्ड है जो प्रशस्ति है, जिसका मतलब है इन अ प्रेस ऑफ, किसी की प्रशंसा यहाँ पे करना। ओके, सो वाइल प्रशस्ति जो थी वो गुप्ता से पहले भी कई ऐसे रूलर्स आए थे, उनके लिए भी प्रशस्ति यहाँ पे लिखी गई थी। जैसे यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी जो एक रूलर थे, राइट, उनकी भी प्रशस्ति हमें मिली है, बट उनके समय में जो प्रशस्ति लिखने का जो काम था वो इतना फेमस नहीं था। तो ये जो है गुप्तास के समय में जो है ज़्यादा फेमस हो जाती हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती हैं जो प्रशस्तिज होती हैं। तो इनके समय में जो है हमें काफ़ी ज़्यादा प्रशस्तिज मिली हैं। ओके, तो ये जो है आप एरिया देख सकते हो, ये जो सारा पर्पल वाला जो कलर में है ये सारा जो है गुप्तास का रूल हुआ करता था। ओके, हाउएवर ये जो है मौर्यन किंगडम के जैसी बड़ी किंगडम नहीं है, बट फिर भी जो है अगर हम बात करें उनके बाद में कोई किंगडम जो बड़ी थी वो गुप्तास की ही थी। सो 320 से लेके 550 सीई के बीच में जो है ये उनका एरिया है। ओके, सो, अब समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है वो हमें क्या बताती है उसके बारे में देख लेते हैं। तो पोइट ने जो है उन्हें काफ़ी ग्लोइंग टर्म्स में जो है प्रेस किया है। वो उन्हें बुलाते हैं एज ए वॉरियर, एक वॉरियर है Samudragupta, right, as a king जिन्होंने जो है, अ, बैटल्स में विक्ट्रीज जो है वो पाई हैं एंड जो कि काफ़ी पढ़े लिखे भी हैं। एंड समुद्रगुप्त जो है वो खुद एक पोइट भी हैं, काफ़ी अच्छे पोइट भी हैं। Okay, and he is also described as equal to the gods, उन्हें जो है भगवान के बराबर यहाँ पे रखा गया है। तो ये जो प्रशस्ति है इन्हें काफ़ी लंबे लंबे सेंटेंसेस में जो है कंपोज किया है। तो अगर हरिसेना की बात करें, हरिसेना ने जो है, अ, एक तरह से समुद्रगुप्त ने क्या किया था कि कई सारे किंगडम जो थे वो अपने कंट्रोल में लिए थे। तो उन किंगडम्स की, सॉरी यहाँ पे रूलर्स हम बोल सकते हैं, राइट, किंगडम्स नहीं बोल सकते, किंगडम जो है वो काफ़ी बड़ा एरिया हो जाता है। तो कई सारे ऐसे रूलर्स थे, राइट, जिन्हें जो है समुद्रगुप्त ने अपने कंट्रोल में किया था। एंड अब समुद्रगुप्त की जो है उन रूलर्स की तरफ क्या पॉलिसीज थी, उनके साथ किस तरह के रिलेशन थे, वो भी जो है हरिसेना ने इस प्रशस्ति में यहाँ पे बताया हुआ है। तो हरिसेना जो है वो इन रूलर्स को फोर पार्ट्स में जो है वो डिवाइड करते हैं। They describe four different kind of rulers and tell us about the Samudragupta's policies towards them. आइए देखते हैं। सो, जो फर्स्ट रूलर है उन्हें हम आर्यवर्त बोलते हैं। Okay, Aryavart this one area, ये जो ग्रीन वाला एरिया है, ये वाला जो एरिया है, this one is known as the Aryavarta. ये जो रूलर्स थे यहाँ पे, तो आर्यवर्त एरिया में नाइन रूलर्स थे जिन्हें जो है अपरूट कर दिया गया था एंड उनकी किंगडम जो है वो समुद्रगुप्त के किंगडम में जो है वो मिला ली गई थी। Then the rulers of the Dakshin path, Dakshin path the path that leads to the South India. Okay, तो ये वाले जो एरियाज हो गए यहाँ पे, जो दक्षिण पाथ है, ये वाला सारा एरिया जो हो गया, the path that leads to the South India, उसे हम जो है दक्षिण पाथ बोलते हैं। तो इस एरिया में जो है अराउंड ट्वेल्व रूलर्स थे। तो इन लोगों ने क्या किया था, इन रूलर्स ने कि समुद्रगुप्त के सामने जो है वो सरेंडर कर देते हैं एंड जब उन्हें जो है हार का सामना करना पड़ता है समुद्रगुप्त से, तो वो जो है सरेंडर कर देते हैं। बट बाद में समुद्रगुप्त जो है वो उन्हें अलाउ कर देते हैं कि आप जो है यहाँ पे रूल कर सकते हैं। ओके, देन उसके बाद में यहाँ पे नेबरिंग स्टेट्स आ गई, राइट। नेबरिंग स्टेट्स यहाँ पे जो आउटर स्टेट्स आप देख सकते हो, uh, these one, यहाँ पे असम हो गया, राइट, कोस्टल एरियाज हो गए, देन बंगाल, नेपाल, ये वाले सारे एरियाज हो गए यहाँ पे। ओके, एंड कुछ नंबर ऑफ गना संघास जिसके बारे में हमने जो है चैप्टर नंबर सिक्स में भी पढ़ा था, यहाँ पे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो है हमारे भारत का। ओके, गना संघास हो गए and they brought the tribute, right. तो ये लोग क्या किया करते थे, जो नेबरिंग स्टेट्स थी ये जो है राजा के लिए, समुद्रगुप्त के लिए ट्रिब्यूट लाया करते थे। ओके, एंड उनके ऑर्डर्स को भी वो फॉलो करते थे, उनके कोर्ट को भी जो है वो अटेंड किया करते थे। Then the rulers of the outlying areas, तो कुछ आउटर स्टेट्स हो गई ये वाली, Okay, so perhaps the descendants of the Kushans and the Shakas and the ruler of the Sri Lanka also, these one यहाँ पे। ओके, श्रीलंका के भी यहाँ पे कुछ रूलर्स हो गए, ये वाली आउटर स्टेट्स होगी सारी। तो क्या होता है यहाँ पे, who submitted to him and offered the daughters in the marriage. तो ये जो है डायरेक्टली उन्हें सबमिट कर देते हैं, उनके सामने घुटने टेक देते हैं ये सारे जो रूलर्स थे आउटलाइंग एरियाज के, एंड जो है अपनी बेटियों की शादी जो है इन रूलर्स के साथ, गुप्त समुद्रगुप्त की फैमिली के रूलर्स के साथ जो है वो उनकी शादियां करवा देते हैं। ओके, सो नाउ अब ये जो प्रशस्ति है, ये जो प्रशस्तिज हैं वो हमें जो है जेनेलॉजिस्ट के बारे में भी बताती हैं, राइट। उसके बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो है एंसेस्टर्स जो थे, एंसेस्टर्स की जो लिस्ट है, राइट, उसके बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है गुप्ता डायनेस्टी के जो एंसेस्टर थे। ओके, सो यहाँ पे जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे, इनके ग्रैंडफादर हो गए, उनके परदादा, दादा, फादर एंड मदर के बारे में इंफॉर्मेशन बताई हुई है। एंड उनकी मदर का नेम था कुमारा देवी, जो समुद्रगुप्त थे उनकी मदर का नेम था कुमारा देवी, जो कि लिच्छावी गणा से बिलोंग करती थी। एंड उनके पिता का नाम था चंद्रगुप्त। ओके, समुद्रगुप्त के पिता का नाम था चंद्रगुप्त। सो ये चीज भी आपको माइंड में रखनी है। And he was the first ruler of the Gupta dynasty जिन्हें जो है, जिन्होंने महाराज अधिराज का टाइटल जो है वो अडॉप्ट किया था। तो कौन से थे वो? चंद्रगुप्त थे। ओके, जिन्होंने जो है महाराज अधिराज का जो टाइटल है, एक ग्रैंड टाइटल जो होता है वो अडॉप्ट किया था। एंड बाद में समुद्रगुप्त ने भी जो है इसे, इसी टाइटल को यहाँ पे जो है अडॉप्ट किया था। तो पहले, अ, जो है रूलर जो थे गुप्ता डायनेस्टी के, जिन्होंने इस टाइटल को अडॉप्ट किया था, वो कौन से थे? वो थे चंद्रगुप्त, जो कि समुद्रगुप्त के पिता हैं। एंड बाद में समुद्रगुप्त ने भी जो है इस टाइटल को अडॉप्ट किया था। हाउएवर अगर उनके ग्रेट ग्रैंडफादर, परदादा या फिर दादा की बात करें तो उनके नेम के सामने जस्ट महाराजा ही लिखा हुआ है। तो ये चीज़ें देख के ऐसा अंदाज़ा लगाया जा सकता है डैट कि उनकी जो फैमिली थी वो धीरे-धीरे जो है इम्पोर्टेंट बनी थी। ओके, उनकी जो पावर थी वो ग्रेजुअली यहाँ पे राइज हुई थी। देन उसके बाद में ये तो हो गए उनके एंसेस्टर्स, देन सक्सेसर्स भी जो होते हैं, राइट, या फिर जो लेटर रूलर्स होते हैं, तो इन्होंने जो है गुप्ता डायनेस्टी को जो है दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक हो गए इनके, अ, एक तरह से earlier rulers, right, earlier rulers हो गए यहाँ पे गुप्ता डायनेस्टी के, जिनमें इनके एंसेस्टर्स के बारे में लिखा हुआ है। देन जो लेटर रूलर्स हो गए, ओके, लेटर रूलर्स में यहाँ पे जो है समुद्रगुप्त का नेम भी लिखा हुआ है। तो समुद्रगुप्त को जो है लेटर रूलर्स में जो है इन्होंने डाला हुआ है। देन समुद्रगुप्त के जो बेटे थे वो थे चंद्रगुप्त टू। चंद्रगुप्त टू जो थे वो यहाँ पे समुद्रगुप्त के बेटे थे। तो समुद्रगुप्त के पिता का नाम भी जो है यहाँ पे चंद्रगुप्त था, वो सिंपल चंद्रगुप्त आएगा यहाँ पे।
एंड उनके बेटे का नाम क्या था? चंद्रगुप्त टू था। ओके, तो समुद्रगुप्त एंड चंद्रगुप्त टू जो हैं उन्हें लेटर रूलर्स की कैटेगरी में डाला हुआ है एंड इनके जो पिता हैं, उनके दादा परदादा जो हैं उन्हें अर्लियर रूलर्स की कैटेगरी में यहाँ पे डाला हुआ है, राइट। तो इनके बारे में भी जो है इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ, मिलती है। तो आ, इनके बारे में हमें जो है कुछ और भी सोर्सेस मिले हैं, लाइक इंस्क्रिप्शंस मिली हैं, कॉइन्स मिली हैं, राइट, वो भी हमें जो है इनके बारे में बताते हैं। तो इन्होंने जो है वेस्टर्न इंडिया की तरफ भी जो है काफ़ी एक्सपीडिशन किए थे। चंद्रगुप्त टू की यहाँ पे बात हो रही है अब, तो उसके बारे में हमें जो है कुछ इंस्क्रिप्शंस एंड कॉइन्स से ही जो है पता चलता है, वो हमारे लिए सोर्स बनते हैं। एंड उन्होंने जो है वेस्टर्न इंडिया की तरफ जो है काफ़ी एक्सपीडिशन किए थे and where he overcame the last of the Shakas. तो यहाँ पे जो शाकास थे वेस्टर्न इंडिया में उन्हें हरा दिया था इन्होंने। एंड ऐसा भी माना जाता है दैट कि उनके कोर्ट में, चंद्रगुप्त टू के कोर्ट में जो है काफ़ी लर्न मैन भी थे। इसमें जो है कालिदास आ गए जो कि एक फेमस पोएट थे, आर्यभट्ट जो कि फेमस एस्ट्रोनॉमर थे, वो उन्हीं के कोर्ट से ही हुए हैं। तो ये क्वेश्चन भी जो है प्रीलिम्स में, UPSC प्रीलिम्स हो, स्टेट प्रीलिम्स हो या फिर कोई भी गवर्नमेंट का एग्जाम हो, ये क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं। ओके, सो ये जो है चीज़ें आपको माइंड में रखनी है। सो now एक और चीज़ जो है इनके साथ जुड़ी हुई है गुप्ता रूलर्स के साथ, वो है विक्रम संवत। अब ये विक्रम संवत क्या है? सो दी ईरा जो यहाँ पे 58 BCE से स्टार्ट होता है, it is traditionally associated with the Gupta king Chandragupta two के साथ जो है रिलेटेड है। ओके, इन्होंने जो है एक तरह से जो शाकास के ऊपर जब विक्ट्री पाई थी, जीत प्राप्त की थी, तब जो है इन्होंने क्या किया था, चंद्रगुप्त टू ने विक्रमादित्य का टाइटल जो है वो अडॉप्ट कर लिया था। ओके, तो इसी समय को ही जो है इंडिपेंडेंट इंडिया ने एक एक तरह से जॉर्जियन कैलेंडर के तौर पे जो है वो अडॉप्ट भी किया था। जब इन्होंने जो है विक्रमादित्य का टाइटल जो है अडॉप्ट किया था 58 BCE में ही, तो उसी समय को जो है इंडिपेंडेंट इंडिया ने, राइट, जब इंडिया जो इंडिपेंडेंट हो गया था, उन्होंने जो है इसे एक जॉर्जियन कैलेंडर के तौर पे जो है इस जॉर्जियन कैलेंडर को जो है एज द नेशनल कैलेंडर के तौर पे जो है अडॉप्ट किया था। जो देसी महीने यहाँ से स्टार्ट हुए थे इनके, उसे हम जो है विक्रम संवत बोलते हैं। Okay, so now let's see about the another rulers or the another kingdoms, that is the Harshvardhan and the Harshcharita. Okay, तो जो बायोग्राफी होती है वो उसका नेम है हर्षचरिता। हर्षवर्धन की बायोग्राफी जो है वो है हर्षचरिता, राइट। ये चीज आपको यहाँ पे माइंड में रखनी है डैट की जो हर्षवर्धन रूलर थे उनकी जो बायोग्राफी है उसका नेम है हर्षचरिता। एंड वाइल जैसे कि हम देखते हैं कि गुप्ता रूलर्स के बारे में हमें जो है उनकी इंस्क्रिप्शन से, उनके कॉइन से हमें पता चलता है, तो कुछ और भी किंग्स थे उनके बारे में हमें जो है उनकी बायोग्राफी से भी पता चला है। ओके, हर्षवर्धन जो है जिन्होंने अराउंड 1400 साल पहले यहाँ पे रूल किया था, वही वाज वन सच रूलर जिसके बारे में हमें जो है उनकी बायोग्राफी से पता चलता है।
तो उनके कोर्ट पोएट थे बान भट्ट, राइट। उन्होंने जो है इनकी बायोग्राफी को लिखा था जिसका नेम था हर्षचरिता। तो ये चीज आपको यहाँ पे याद रखनी है दैट कि हर्षचरिता जो कि बायोग्राफी है हर्षवर्धन रूलर की, उसे जो है किसने लिखा था? बान भट्ट ने। तो बान भट्ट जो है वो किसके कोर्ट पोएट हुआ करते थे? हर्षवर्धन के। ओके, तो इसे जो है इन्होंने संस्कृत में लिखा है। तो इसमें जो है हर्ष की पूरी जो एंसेस्टर्स की भी लिस्ट दे रखी है एंड जब वो यहाँ पे रूलर बन जाते हैं तब जाके जो है इनकी जो जेनोलॉजी है वो खत्म होती है। तो जुआन जैंग, ओके, जो कि एक चाइनीज पिलग्रिम थे, उन्होंने भी जो है हर्ष के कोर्ट में काफी समय व्यतीत किया है एंड बाद में जो है एक डिटेल अकाउंट जो है वो यहाँ पे छोड़ जाते हैं, जो कि जो भी चीजें उन्होंने यहाँ पे उनके कोर्ट में देखी थी। ओके, सो उस समय में क्या हुआ करता था कि जो एल्डेस्ट सन हुआ करते थे, राइट, वही जो है जब पिता की डेथ हो जाती है तो उनके जो एल्डेस्ट सन थे वही जो है गद्दी को संभाला करते थे। बट हाउएवर जो हर्ष थे वो अपने पिता के एल्डेस्ट सन नहीं थे, but he became the king of Thanesar जब उनके पिता एंड उनके बड़े भाई दोनों की ही डेथ हो जाती है तो देन जाके जो है वो यहाँ पे रूलर बनते हैं। एंड दूसरी तरफ यहाँ पे उनके ब्रदर इन लॉ भी थे, ओके, वो कन्नौज के रूलर थे, राइट। तो जो है कन्नौज के रूलर को जो है बंगाल के रूलर जो है वो मार देते हैं, उनकी हत्या कर देते हैं। तो अब क्या था, हर्ष जो है वो कन्नौज को भी जो है किंग, उस किंगडम को भी जो है वो टुक ओवर कर लेते हैं। अब बंगाल के रूलर के खिलाफ जो है वो यहाँ पे निकल जाते हैं उनसे बदला लेने के लिए कि उन्होंने उनके ब्रदर इन लॉ की हत्या की थी। हाउएवर वो जो है ईस्ट की तरफ इतने ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं थे। He conquered both the Magadh and Bengal but he was not successful elsewhere. Okay, ये जो है ईस्ट में सक्सेसफुल थे, उन्होंने मगध एंड बंगाल को जो है कंकर कर लिया था, बट दूसरी तरफ जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहते हैं। ओके, तो वो जो है यहाँ पे डेक्कन की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, डेक्कन एरिया को भी अपने कंट्रोल में करने की कोशिश करते हैं, बट वहाँ पे चालुक्य डायनेस्टी के रूलर थे पुलाकेशन टू, उन्होंने जो है इन्हें रोक दिया था, इन्हें जो है हरा दिया था। तो ये क्वेश्चन भी जो है पूछा गया है यहाँ पे कि कौन से ऐसे रूलर थे जिन्होंने जो है हर्षवर्धन को हराया था यहाँ पे डेक्कन में जब वो आ रहे थे, तो वो थे चालुक्य डायनेस्टी के रूलर पुलाकेशन टू। ओके, ये क्वेश्चन भी जो है बार बार पूछा गया है। सो, कुछ और इम्पोर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है वो अपने नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पे देखेंगे। सो, अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें and don't forget to press the bell icon so that you can get the notification whenever I upload a new video, and don't forget to subscribe my channel also. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.